हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस गर्मी में ना ठंडी ठंडी सी खरबूजे की कुल्फ़ी की रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना हम करेंगे क्या, इधर एक खरबूजा ले लेते हैं। खरबूजे को ना ऐसे ऊपर का जो पार्ट होता है ना उसको ऐसे कट कर लेंगे और अच्छे से कट करना है क्योंकि ये हमें यूज़ करना है। तो ऐसे कट करने के बाद ना इस खरबूजे के अंदर का जो पार्ट है, मतलब जो बीज वगैरह हैं उनको अलग रख देंगे और जो पल्प है उनको अलग रखेंगे, मतलब पल्प को हमें पीसना है। तो ये देखिए, पहले तो हम ऊपर का इसको निकाल लेंगे और इसमें जो बीज है ना, बीज सारे निकाल देते हैं अलग से। तो इस बीज की भी रेसिपी बहुत सारी बनती हैं, मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। अगर आप बोलोगे ना, कमेंट्स करना कि अगर आपको इसका बीज का भी कुछ रेसिपी चाहिए हो तो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए, सारा मैं बीज ऐसे निकाल दी हूँ। अब इसको ना हम क्या करेंगे, ऐसे अच्छे से इनका जो पल्प है ना पूरा खरबूजे का, वो सारा निकाल लेंगे हम, आराम से निकालेंगे। मतलब ये ना खरबूजा हमारा टूटना नहीं चाहिए, बहुत ही अच्छे से निकालना है हमें आराम से। वैसे भी इतना ज़्यादा ये पका हुआ है ना कि बहुत ही आराम से निकल जाएगा। अगर कच्चा होता ना जब थोड़ा प्रॉब्लम ज़रूर होती, बट ये बहुत ही आराम से निकल गया था। ये देख रहे हो आप, जैसे स्पून से मैं कट कर रही हूँ ना तो अच्छे से कट करके ये पूरा निकल जा रहा है। तो सारा पल्प को ना हम ऐसे निकाल लेंगे। और इतना मीठा था ना ये कि मतलब क्या बताऊँ, अच्छा एकदम फ्रेश था खरबूजा हमारा। तो ये देखिए सारा निकाल ली हूँ। अब इसको हम क्या करेंगे, मिक्सर के जार में डाल देंगे सारा और इसमें हम डाल देंगे शक्कर। तो शक्कर मैं चार स्पून शक्कर डाल देती हूँ। इसमें हम डाल देंगे milk powder, sorry milk powder नहीं, आइसक्रीम। ये वनीला आइसक्रीम है, तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं हो तो आप स्किप कर सकते हो, बट अगर है तो ज़रूर डालना, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। बट इसके बिना भी आप बना सकते हो, उसमें भी बहुत ही अच्छा टेस्ट लगेगा। तो ये देखिए इसको हम पीस लेते हैं, बस कुछ भी नहीं लगने वाला है, बस इतना सा ही हमें चीज़ें डालना है और इसको पीस लेना है। तो ये देखिए पीस गया है, ये डाल देते हैं हम सारा, और थोड़ा सा ना बच गया है तो इसको हम क्या करेंगे, दूध डाल देंगे। ये देखिए मलाई जो होती ना दूध की, वो ले ली हूँ मैं, उसको भी हम अच्छे से पीस लेंगे, मतलब थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे और इसको भी डाल देते हैं इसमें। तो नीचे ना आप कोई सी कटोरी या ऐसा कुछ रख लेना जिससे ये ना पलटे नहीं, मतलब गिरे नहीं हमारी जो कुल्फ़ी है। तो ये देखिए डालने के बाद ना इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम ऊपर से डाल देते हैं काजू बादाम कटे हुए और इसको भी ऐसे मिक्स कर लेंगे। अब क्या करेंगे ना, इसको मिक्स करने के बाद जो ऊपर का पार्ट हम कट किए थे ना, उसको ढक्कन के जैसे, मतलब कैप के जैसे अपन यूज कर लेंगे, उसको ढक देंगे जिससे आइस नहीं हो उसमें ऊपर।
तो ये देखिए अच्छे से कवर हो गया है। अब इसको हम रख देंगे सात से आठ घंटे के लिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है तो अच्छे से ये सेट हो जाए, जिसे जम जाए। तो हमारी जो कुल्फ़ी है ना बहुत ही अच्छे से जम गई है, ये देखिए। अब इसको हम कट कर लेंगे। तो कट कर लेते हैं हम। बहुत ही ज़्यादा ठंडी थी मतलब हाथों में इतना ठंडा लग रहा था ना कि क्या बताऊँ, काट नहीं पा रही थी मैं। लेकिन बहुत ही आराम से कट हो रहा था। देखिए मैं कट कर रही हूँ तो आपको समझ में आ रहा होगा, बस मुझे हाथों में ना ठंडा लग रहा था तो इसलिए मैं कट नहीं कर पा रही थी। तो ये देखिए ऐसे हम कट कर लेते हैं और ना इसका छिलका हमें निकालना, छिलका बहुत ही आराम से निकल जाएगा, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगने वाला है। तो ये देखिए कितने अच्छे से जमी हुई है और इसको हम ऐसे कट कर लेते हैं, ऐसे पीसेस हमें कट करने हैं लंबे साइज़ में, जैसे हम खाते हैं ना खरबूजे को कट करके, बस वैसे ही हमें कट करना है। तो आप देख रहे हो कितनी अच्छी लग रही है ऐसी मतलब आप अगर बनाओगे ना तो बहुत ज़्यादा पसंद आएगी, बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। तो आप ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा। अब इसका छिलका भी हम ऐसे निकाल लेंगे, आराम से निकल जाएगा, बस थोड़ा ठंडा लग रहा मुझे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है। तो जो हमारी कुल्फ़ी है ना खरबूजे की, वो रेडी हो गई है। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay friends, enjoy, bye, take care. Please friends, bye, take care. Okay.